हेलो फ्रेंट्स मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज यह देखिए आज मैंने कितनी ही सुन्दसी इसकट बनाई है इसे इसकट को आज मैंने फ्रोग कुर्ती से बनाया है जो हमारी फ्रोग कुर्ती उपर से बिल्कुल खराब हो चुकी थी उसका जो कट एक सलाई लगा कर आज हमने बहुती सुन्दसी है इसकट बनाकर त्यार कर लिये हैं तो चलिए से इसकट को राशु करते है जो देखने में काफी आधा खुबस detention लग रही है से बनाना तो मिल्टों का खेल है यानि कि बच्चव का तो चलिए इसे बनाना सुरू करते हैं... वेश पड़ी को कुर्ती मैंसे यह फ्रोक कूर्ती है इसमें से आज हम भ immense सुंदर सी स्कत बनाएंगे इसे बनाना बहुत आसान है अगर आपके पास इस तरह की कुरती भी नहीं है तो आप तब भी से स्कत को बनाएंगे वहाथ ज़्यादा कटेवल होगी और इसे बनाना बहुत ज्यादा आसान होगा वेश्पड़ियों से कुछ यूज कर ले तो ही अच्छा है तो आज मैं बहुत ही धमाकेदार इसका विडियो बनाने जा रही हूँ तो यहाँ पर मैंने इस कट का जो नीचे का पाठ है वो ले लिया है उपर का जो पाठ है वो बिल्कुल ही खराब हो गया है तो अब हम इसका नीचे का जो पाठ है उसे ले लेंगे तो मैं यहाँ पर इसे 7 साल की बच्ची के लिए बना कर तियार कर रही हूँ तो पहले हम इसमें मास्मी कर लेंगे कि हमें कितने इसे लेना है तो मैं इसे ले रही हूँ अठार, बीस इंच जिसमें 2-5 इंच हमारा फोल्डिंग में जाएगा उसके बाद हम, इसे हम जिसमें हम लास्टिक लगाएंगे उसमें फोल्ड करने में जाएगा हमारा तो आप उस बच्ची की हैट के साफ से जिसकी भी बना रहे हैं उस इसाफ से आप इसे कट कर सकते हैं तो ये हमारा साड़े सत्रे बचेगा तो यहां पर वीज पर मैंने निसान लगा लिया है अब हम इसमें बीच पीच में हम वीज पर निसान लगाती गई है कि अजस बदूड़ लुदा है कि यह दिखिए इस पर मैंने इस तरीके से मार्किंग कर लिए हैं यह दिखिए आपको एक लाइन दिख रही होगी इस तरीके से मैंने हां पर मार्किंग कर लिए है तो अब हम इस मार्किंग को कट कर लेंगे कि अब इस तरीके से कटिंग कर लिए है सिर्फ आमें इसके इतने पाट की ज़रुत है जो हमने इसमें से ले लिया है और यह इसका जो घेरा है वह काफी अच्छा बनकर त्यार होगा आप इसमें से फ्राक भी बना सकते हैं मैं यहां पर इसमें से इसकर्ट बना रहे हूं तो अब मैंने इसे इस तरीके से ले लिया है अब हमें चाहिए इसके लिए लास्टिक तो इस तरीके से चौड़ी वाली लास्टिक लेंगे और जितनी भी बच्चे की कमर है उससे हमें कम ले रहा है जो बच्ची की कमर है वो है 19 इंच तो अब हम यहां पर इसमें से लेंगे 14 इंच 2 इंच हम और ज्यादा ले लेंगे जिसे हम तो दोनों साइट से हमारा आदा आदा इंच है तो हमने थोड़ा सा ज्यादा ले लिया है वह इस तरी के से ये कमर आएगी इस तरह से तो अब मैं आपको फिर से नापका दिखाती हूँ यह हमारा लो इंच तो आपके जित्ती भी कमर है बच्ची की उसे इसाब से आप उसमें से चार इंच कम कर दें उसे इसाब से आप इसे ले ले लें अब हमारी जो लाश्टिक है उसे हम इस तरीके से रखकर इस पर दो सलाई कर लेंगे एक यहाँ पर और एक यहाँ पर यह दिखिए इस तरह से तो यहां पदेखिए इस पर मैंने स्लाय कर लिया है अब मैं आपको फिर से न आप कर दिखाती हूं कि मैने इस लाश्टिक है वो कितनी लिये हैं है यहां पर लाश्टिक है हमारी 9 इंच तो मैने इस एठारे लिया है डबल करके अब हमें जो ये हमारा घेरा है इसका जितना भी है वो हमें इसी में adjust करना है तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे इस तरह से अपनी इसे लेंगे और इस पर हम ये देखिए घेरे को हमें इस तरीके से लेना है और लाश्टिक को हमें इस तरह से रखना है इस तरह से रखते हुए हमें इस तरह से फोल करते हुए इस तरीके से फोल करते हुए हमें इस पर सिलाई करनी है इसके चारा तरफ हमें इसे सिल कर त्यार करना है तो मैं इसे सिल लेती हूँ जब हम सिल लेंगे तो सिलाई हमें लाश्टिक पर नहीं लगानी है हमें सिलाई को नीचे की साड में लगाना है लास्टिक को हमें ऊपर रखना है और सिलाई को हमें थोड़ा सा नीचे लगाना है तो यह देखिए इस पर मैंने सिलाई कर ली है यह देखिए और इस तरह से आई है और इस पर मैंने डवल सिलाई कर ली है कफि अच्छा के रहा है तो आभी मैं आपको वैंना कर दिखाऊंगे, इसे कितना लोक आ रहा है, भूत ही प्यारी सिए, हमारी त्यार हो गई है तो आपने देखा होगा व्रेश पड़ी विफ्रोग कुर्टी से हमने कित्ती ही प्यारी सी स्कट बना कर त्यार कर लिए है जो देखने में भी काफी आदा खुबसूरत लग रही है अगर आप इस तरह की स्कट बनाना कपड़े से सीखना चाते हैं तो आप मुझे कमेंट करके जरू बता है मैं आपको जरू सिखाऊंगी बहुत ही प्यारी सी हमारी स्कड़ बनका त्यार हो गई है और इसे आप बड़े बच्चों के लिए भी बना सकते हैं मैंने हाँ पर 6-7 साल की बच्ची के लिए बन नाए तो प्लीज व्डियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब वसिया करें फिर मिलेंगे नई वीडियो के साथ तब तक कि लिए बैब बैए तो यह देखिए किती ही प्यारी लग रही है यह देखिए इसका जो घेरा है वो कितना ही अच्छा आया है बहुत ही प्यारी यह सकट लग रही है और बहुत ही सुन्दस सी हमारी यह सकट बनका त्यार हो गई है आपने देखा हुगा इस सकट को बनाना तो यह देखिए कितना ही अच्छा इसका गीरा है बहुत ही प्यारी लग रही है तो आपने देखा हुगा इसे बनाना कितना आसान है बह